Good afternoon रच्चू, Good afternoon, मैं हूँ Professor Hariram Sinha और आज के इस क्लास में आप लोगों को Teaching Aptitude, NTA, UGCNate, GRF के Paper 1 का सबसे important topic होता है, उससे आज मैं 20 most important questions discuss करने जा रहा हूँ, तो फिर बने रही है last तक आपके score में ये 4 चार चांद लगा देगा, चलते हैं स्क्रीन पे लेकिन उसके पहले आप से क्रिक्वेस्ट है, कि जदी आप इस चैनल पे नए हैं, तो चैनल को सब्सक्राइब करके, बेल आइकन जरूर दबा दें, वीडियो को लाइक और शेर जरूर करें बच्छो, चलते हैं स्क्रीन पे ले बच्छो, हम स्क्रीन पे आच चुके हैं बच्छो, और आज का पहला question, teaching aptitude से पहला question, बहुत ही ये topic बहुत ही easy होता है, लेकिन बहुत ज़्यादा important भी होता है बच्छो, जैके please, पहला question आपके screen पे आप मुझे आप देख सकते हैं इसे, ये रखे, how a teacher should behave with student, एक teacher को student के साथ किस तरीके साथ के behave करना चाहिए बच्छो, हिंदी में आप सिक्छक को साथ छात्रों के साथ कैसा बेवार करना चाहिए, आम बेवार करना चाहिए, पीता के समान बेवार करना चाहिए, दोस्त के समान बेवार करना चाहिए, या फिर leader के समान बेवार, बहुत ही simple है, जो teacher होता है, उस classroom का leader होता है, वो जो करता है, बच्छे उसको follow कर तो आंसर इसका क्या है बच्छों इट शुड़ बी लीडर जैसा बहुत राइट नेक्स्ट क्या है बच्छों देखें प्लीज नेक्स्ट क्वेस्टन में आप देख सकते हैं बच्छों नेक्स्ट क्वेस्टन देखें क्या रहा है क्वेस्टन की अगोल अगोल स्टूडिंट रिक्वेस्ट यू तो कलेक्ट हर पूस्ट आट यू एड्रेस वाट वूड यू लाइक तो दू इन दिस केस मान लेज़े कि आपका कॉलेज है और वो सहर में है और लड़की अपने गाउं से दिल्ली पढ़ने आई है और ऐसी जगह रह रही है जहां पे उसके चिठियां जल्दी नहीं पहुंच सकते और आप चुकिए टीचर हैं तो आप कॉलेज की होस्टल में रहते हैं या फिर सब्सक्राइब या फिर एक अच्छी कलोनी में रहते हैं तो कहते हैं कि सर आपके चिठियां जल्दी पहुंच जाएगी इसलिए क्या मैं आपके घर पे का एड्रेस दे दूँद जहां से मैं आपनी चिठिक कर लोगे क्यों कि मैंने आपको घर देखा हुआ है तो कि इस इ ऐसा मतलब आप हो सकते हैं कि आपके साथ cheating हो जाए as a teacher you should allow you will permit her because you may get in touch with her क्या करना चाहिए आप तो basically as a teacher है आप बच्चों को help करना बच्चों को सही रास्ता दिखाना आपका काम है इसलिए as a teacher you would allow her ठीक है बच्चों आज टीचर आपको allow कर जाते हैं उसे कोई फरक पड़ता नहीं है कि आपके घर से वह आप चिठी करेक्ट कर लें उसे कोई फरक नहीं पड़ता है हिंदी में भी है आप इसे देख सकते हैं बच्चों next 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 कौन सा question है question है the most important task of teaching is teaching का सबसे महत्वपून काम क्या है making monthly report maintaining record नहीं यह किसका काम है यह हमारे color का काम है making assignment and hearing reaction यह काम है बिलकुल काम है assignment बनाना आपका काम है लेकिन इससे भी important काम है आपके पास directing student in the development of experience यह student को direct करना student को direct करना teacher का काम है सबसे important काम है ठीक है next question देखते हैं इसका हिंदी वर्जन भी मैं लेकर का हूँ आप लोग देख सकते हैं बच्चों ठीक है question number fourth the most accurate statement about the teaching machine is teaching machine के बारे में सबसे बढ़या वो क्या है statement क्या है देखे BF snickers begun the movement for their use they were designed as economy major to replace teacher they are not efficient as teacher in reinforcing response they can be used for all learning program यानि teaching machine teacher के जगह पे machine यूज करना robot यूज करना ये इसके बिना सबसे important statement क्या है तो इसका सबसे important statement है BF snickers ने दिया begun the movement for their use ठीक है बच्चों इन्होंने BF snickers ने उसके उप्योग के लिए आंधोलन शुरू गिया चलिए next next question देखिए बच्चों question no.5 आपकी screen पे question no.5 देखिए the Dalton scheme of education is useful for which one of the following Dalton के लिए जो education के scheme था Dalton ने जो theory education के लिए वो किस के लिए था सबसे छोटे बच्चों के लिए infant के लिए little children के लिए older children के लिए ये क्या है older children के लिए नहीं दिया जाना चाहिए आई रिपीट अगें एक छात्र को गंभी रूप से डंड क्यों नहीं दिया जाना चाहिए एक उच्चे प्लीज ही में कवेरल विए teacher teacher से लड़ सकता है जगाड सकता है यह में लीव दिस school and join another वह स्कूल को छोड़ करें दुसरे स्कूल जा सकता है इस पेरिंट्स में कवेरल विद तीचर उसके माता-पिता आप तीचर से जगाड सकते हैं देवलोप ए निगेटिव एटिचूट तोवर्डस इस स्टडी टीचर आइंड स्कूल उनको गंभी रूप से दंडित इसलिए नहीं किया जाना चाहिए यह हो सकता है उसके उसकी स्टडी से मन भाग जया तीचर के बारे में निगेटिव एटिचूट आजा उसका और इस हो. Next question, question number seven, question number seven. The term least restrictive environment refers to the education of handicap, gifted, early childhood, youngster and retarded. हिंदी में देखिए सब्ध का अर्थ सिक्षा से है किस सिक्षा से बिकलांग के सिक्षा से पर्तिवासाली के सिक्षा से या बच्पन के जुवा से या फिर मन्द बद्धी से किस से उसका जो संबंध है वह है विकलांग के सिक्षा से बच्षे उसके लिए रिश्ट रिस्ट्रीक्टिव होना चाहिए यो आप जानते अच्छी तरीकेस जांते हैं कि कि बहुत सारी जैसे जो जो दिब्यांग तरह के बच्चे हैं उनको बहुत सारी जो आपने स्कूल में या कॉलेज में जो रूल बनाया है वो सकता है उसको मतलब प्रकर्ति ने उस तरह की एबलेटी नहीं दिया है कि सब के साथ को पर करें इसलिए किसी तरह कि आपके section no. 8 अभी देख से अनुसार को सकता है तर्टिगत आव सकता है या फिर सद्हांतिक आए क्या है इसमें से बता सकते हैं तो डेफिनिटली सिक्षा एक समाजी का हो सकता यानि एक सोसल नीड है बच्चों सिख्चा एक सोसल नीड है बच्चों आप लोग के लिए मैंने ये सिरीज शुरू किया है बिल्कुल फ्री अफ कॉस्ट एक्जाम के पहले तक कम से कम आपको 200 क्वेशन्स मैं जरूर दूगा तो आप लोग बिल्कुल फ्री अफ कॉस्ट निजवाए करिए लेकिन लेकिन चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर दबा दीज़ेगा बच्चों ठीक है नेक्स्ट क्वेशन टीचिंग इस नॉट आट आज प्रोसेस और सिक्षण की प्रक्रिया के रूप में नहीं सोचा जाता क्यों बच्चों डारेक्टिंग अक्टिविटी अफ पीपल लिस्टनिंग रियक्शन अफ पीपल इंस्ट्रक्टिंग अटी एडल्ट आइडियास तू दे यंग पीपल नन अब दीज इसका आनसर होगा बच्चों जुआ लोगों को व्यस्क विचार रखना एड नौट है ठीक है नौट भषएग्ट नेक्स्ट क्वेस्चन पर बात करें हैं भानेक्स्ट क्वेस्टन देखें इसमें एक और क्वेस्टन था यह होगे question number 10 आपके screen पे है बच्छो the major objective of education education का सबसे बड़ा objective क्या होता है बिता सकते हैं बच्छो education का सबसे बड़ा objective reform the society making student disciplined develop inherent ability power of student making student follower of the teacher चुकि teacher को ideal के रूप में जाना जाता है कि हर student चाहता है कि मैं इस तरीके काम करूँ तो teacher को ये चीज़ें होनी चाहिए कि बच्चे उसको follow करें making student follower of the teacher ठीक है बच्छो next नहीं ये answer नहीं होगा बच्छो major objective of the education is not this ये answer नहीं होगा ये होगा developing inherent ability and power of the student चाहत्रों में अंतर नहीं छमताओं और सक्तियों का विकास करना इसका answer ये होगा बच्छो teaching का जो है सबसे बड़ा objective है कि चाहत्रों में जो अंदर की जो उसका power है उसको भिक्षित करना ये ही एक teaching का एक major objective चलिए नेक्स्ट question number 11 question number 11 each child grew in its own unique way the wide individual difference things are caused by पर्तेग बच्चा अपने अनूठे तरुके से बढ़ता है ब्यापक ब्यक्तिगत मतभेद के कारण होते हैं क्या होते हैं जैको प्यक्षिन कह रहा है हर स्टूडेंट अपने यूनिक तरीके से ग्रोव करता है लेकिन ब्यक्तिगत मतभेद के कारण क्या होते हैं पता सकते हैं आप लोग हरीडेटी एंडावमेंट इन्वार्मेंटल इंफ्लेंस या फिर औल अप देज इसका अंसर होगा औल अप देज ब्यक्तिगत मतभेद के बंसगत हो सकते हैं बच्चों उनके पास कितना कितना अमीर है ये भी हो सकता है किस इन्वार्मेंट में वह जी रहा है ये भी हो सकत है मैं अब सब के सब इसका आंसर हो सकते हैं यानि आंसर इस ओल आफ दीज के लिए रहे है क्वेश्चन नमबर 12 देखे बच्वेश्च आल अफ तो फॉलोइंग आर एडवांटेज आफ टीचिंग मसीन एक्सेप्ट टीचिंग मसीन के एडवांटेज है सारे इसमें से कौन टीचिंग मसीन का अडवांटेज नहीं है बता सकते हैं बच्वेश्चों चुन्ट्रोल अफ चीटिंग, ट्राकिंग अफ एरर, इन्सोरेंस अफ अटेंदेंस, दा युनिवर्सल यूज अफ दिफरेंट काइंड आफ प्रोग्राम, य क्वेश्चन नमबर फार्टीन, अटीचर कान है अडवलेंस, तो ओवरकॉम हीज इस स्पेशल प्रोग्राम, और हेल्प हिम प्रजस्ट तो अइन्वार्मेंट, विच अफ फॉलोइंग एटिचिवूट, ही सुद नाट मेड, हिंदी में इसका रूपांदरण समझे है, ए और उसे परियावारण के सांथ तालमेल बिठाने में मदद करता है, उसे निमलिखित में से कौन सा रवया नहीं बनाना चाहिए, ठीक है बच्चों, कौन सा रवया उसमें से नहीं बनाना चाहिए, यानि यह आज का अंसर है, उस सब के प्रती, समझे होना चाहिए, ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, बच्चों, नेक्स्ट क्वेश्चन आप देखिए, क्या है, आज मैं 20 most important questions, teaching aptitude से discuss करना जारा है, और इसका जो है ना, इसका जो PDF है, वो मेरे आप के free section में, free, मतलब PDF, free section है, free PDF section है, उसमें ये available है, आप चाहिए, तो वहाँ से आप लोग download कर सकते हैं, बच्चों, the process of learning, ये देखे, प्लीज बच्चों, the process of learning include, which of the following, इसमें से कौन सा process of learning में आता है, बच्चों, बता सकते हैं आप लोग, synthesis and organization of the world and new experience ये आता है, it include all activity which leave permanent effect on the individual, ये भी आता है, its simplest form, learning means acquisition, retention and modification of experience, ये भी है, all of the, इसमें से सब के सब teaching process में include होता है, बच्चों, next question देखे, बच्चों, बड़ा मजा आता है ना पढ़ने में, इस तरह के questions है ना, question number 15, आपके screen ते, a new corner, new comer, teacher who is maltreated in his class, will deal with student by, एक नया टीचर जो अपनी कच्छा में दुर बेवहार करता है, चातरों के साथ बेवहार करेगा, किस तरहीके से, इसका जो हिंदी रिपांतर्ण है, थोड़ा सा गलत हो गया है, इसको छोड़ दीजाए आप लोग, यहां देखिए, a new comer teacher who is maltreated, मतलब नया टीचर है, उसको बच्चों ने उसको थोड़ा सा हिमलेट कर दिया, क्योंकि नया टीचर जब नया पढ़ाने जाते हैं, तो क्लास में अजीव-जीव सा रखता है, बच्चे कुछ मजाक उड़ा देते हैं, अपने बच्चों के साथ किस तरीके से वो डील करें, अपलाइंग प्यूनिटिव मेजर्स, इंप्रूब क्वालिटी जने एक्स प्रेसिंग, इस बिफोर देम इन गुड़ वे, चेंजिंग हिस क्लास आफर कंसल्टेशन, गिविग देम एट, टेट एट एक्सपल्स, इस किसमें से क्या करना चाहिए, उसको करना चाहिए बच्चों, इंप्रूबिंग हिस क्वालिटी, नौकरी तो हो गया, कई बार क्या होता है, आप इंटर्व्यू में अच्छे होते हैं, आप राइटिंग में अच्छे होते हैं, लेकि जब क्लास में जाते हैं, तो आप बिल करना चाहिए एक है बच्चों नेक्स्ट क्वेस्टन है बच्चों देखें क्वेस्टन नमबर सिक्स्टेम एक सिक्षक अपने सिस्ष्य के साथ संबंध अस्थापित कर सकता है किस तरह का मतलब बहुत पावरफुल इम्प्रेसिंग देम इस नॉलजज और स्किल्स प्लेंग रूल अफ गाइड डिजाए तू है बच्चों इस तरीके से अपने आपको रूल प्ले करना चाहिए उसको इस तरीके से अपने आपको रूल प्ले करना चाहिए कि वो उसके लिए हमेसा हैँ के लिए तया है एक है नेक्स्ट वेस्ट वेस्टन question number 17 if majority of the student in your class is weak you should not care about the intelligent student keep your speed of teaching गास तो नहीं अपने स्पीड के अनुसार नहीं आपको बच्चों की स्पीड के अनुसार चलना है keep your teaching slow which can also be helpful to the bright student and keep your teaching slow along with some extra guidance to the bright people यह होना चाहिए आप अत्यक्य सबल आल्मोस्ट बच्चे कम जो रहें वहां पर तो अपने स्पीड को कम रखिए लेकिन कुछ जो ब्राइट बच्चे हैं उनका भी ध्यान लिजिए ठीक है बच्चों चलिए next question क्या है next question देखिए बच्चों question number 18 for formulating the curriculum which factor is most important curriculum बनाने के लिए यानी पाठिकरम तयार करने के लिए इसमें से कौन साथ सबसे इंपोर्टेंट आए बच्चों teacher ability, children's ability, national ideology, social and cultural ideals क्या होना जिए मिचे मिटा सकते हैं इसमें होना थे टीचर्स capability and need teachers capability and need यह ज्यादा सबसे important है क्यों किस तरह आपके पास teacher किस तरह यह ज्यादा important next question बच्चों question number 19 there are so many definitions of learning which one of is most adequate मतलब सीखने की बहुत सारी परिभासा है इसमें से कौन सा सबसे ज़्यादा उपयुक्थ है बच्चों modification of behavior development of skill acquisition of acquisition of knowledge and all of these know the modification of behavior सीखना मतलब अपने बेवहार में change लाना ठीक है question number 20 which of the following is mean for information collection schedule report plan and scope and this is schedule one day ठीक है बच्चों तो बच्चों आपके आज की स्क्लास में मैंने आप लोगों को 20 most important इसको बार बार देखेंगा बच्चों और इसी तरह के questions आपको करने की ज़रूरत है मैं तो आपको करी रहा हूं और नेक्स्ट क्लास में मैं आप लोगों को 20 इस ऐसे question research से भी लेकर क्या रहा हूं तो फिर आप लगे रहे कीप वाचिंग इकुपार्ट साला बच्च कीप वाचिंग थैंक्यू बच्चिंग